जै सद्गूरुदेव मित्रो इसके पहले वीडियो में हमने देखा था गुप्त धन का तरीका आशाये आप लोगों को पसंद आया होगा आज हम इस वीडियो में बात करते हैं मंत्रो की साहता से कैसे पता चेले गुप्त धन कहा है या गड़ा धन कहा है सबसे पहले हम वीडियो पर बात करते हैं उसके बाद मंत्र देखते हैं वीडियो सुनेए किसी भी शूबह दिन ये साधना कर सकते हैं लेकिन समय की पाबंदी है रात्री साधे नौ बजे या सुबह साधे चार ये समय ठीक रहता है ये साधना किस से एकांता नदेखे के नारे स्यू मंदिर या पिर अपने कमरे में भी कर सकते हैं लेकिन कमरे में साधना करते हो साधना पुर्ण होने तक कोई आये नहीं इस साधना में पूजय के लिए कुछ सामगरीच लगए जैसे दस दिपक, नारे, मिटाई पूजय में मिटाई रखना होता है और नारे भी रखना होता है उसके बाद साधना खत्यों होने जाने के बाद आप उसे नदे में प्रवाइद कर देजिए इस साधना में दिपक का साध सामान्यों पूजय कीजिए कुछ भूर रखिए और सामने एक दुना भी लगाना होता है दुना लगाना ज़रूर है इस साधना में अब गुरु मंत्र वनिश मंत्र का जाप करें और इस वीडियो में इट मंत्र दे आये उस मंत्र का पाच माला जाप करें ऑइसा आपको ग्यारा दिन तक करना होगा हुम नमो दिविशत्षोरूप नवशनारा इन नवशनात जी नात्ची द spiritually लवला दिवा चल चले नवनाथ, नवनाथ जी माल का भारा सिट्था धाक्वा जब इस मंत्र सिद्ध हो जाए, उसके बाद मंत्र का प्रयोग कैसे करना हो सबसे पहले सामने एक दिपक लगाना होता है लेकिन दिपक लगाने से पहले उसको 108 बार मतलब एक माला इस मंत्र से अभी मंत्र कर दिपक लगाए फिर उसी दिपक का काजली जमा करीची और दूना भी लगना होता है उसे ऐसे डिबी में भरे जो डिबी लकड़ी की या प्लास्टिक की ना हो इस भाद का द्यान रखे और सामने धक्कन काच का हो जो पायर विक्ती रहता है उसके हाथ पर डिबी रखे या उसके हाथ पर एक काजल लगाए और इस मंत्र का पाच या ग्यारा बार जाप कीजिए इस प्रयोक्त से पायर वो कुछ अनुबह हो सकते हैं जैसे की हाथ का वजन बढ़ जाना फिर थरजाराना या फिर कुछ और अनुबह हो सकता है अगर हाथ में प्रकास दिखाए दी समझ जाना चाहिए काजल लग चुकी है इस तरगे से आप जान सकते हैं मित्रो 10 या 20 पायरो में से एक ही पायरो को काजल लगती है वैसे पायरोन का नियम का पालन करता है तो हर एक प्रयुक्सपल हो जाता है इस वीडियो में सिर्फ हमने इंचयान कर दिए कि कर सा गुप्तोधन जान सकें निकालने की जनकर नहीं दिये इसलिए ये वीडियो देखके निकालने के कोशिश ना करें और नहीं कंदक करें